हेलो दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का इस चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस शॉर्ट वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के कुछ और ऐसे पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। आप सभी को पता है डेली टॉप फाइव क्वेश्चन मैं आपको कवर करा रहा हूं। अगर आप साथ ही साथ याद करते हुए चल रहे होंगे तो अभी तक सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन मैं आपको अच्छे वाले क्वेश्चन याद करा चुका हूँ। तो आप इस वीडियो को डेली देख सकते हैं इसी चैनल पे। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर दिया करें, अपने दोस्तों को शेयर कर दिया करें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Unacademy पर Saurabh Malik नाम सर्च करके फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर भी मेरी लाइव क्लास आती है जिसमें मैं आपको डेली हंड्रेड क्वेश्चन कराता हूँ रात के ग्यारह बजे। तो प्रोफाइल फॉलो कर लोगे तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। और दोस्तों आप STUDY10 code use करके कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों आज की शॉर्ट वीडियो का पहला क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी पर लिखी गई पुस्तक कर्मयुद्ध ग्रंथ का विमोचन किसने किया था? तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अभी तक कई एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है। तो बिल्कुल सही है, इसका सही आंसर रहेगा अमित शाह ने। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक सर्वेक्षण कौन प्रस्तुत करता है? भारत में आर्थिक सर्वेक्षण कौन प्रस्तुत करता है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। देखिए दोस्तों, आर्थिक सर्वेक्षण इकोनॉमिक सर्वे बजट से एक दिन पहले प्रेजेंट किया जाता है और ये बजट सेशन के दौरान प्रेजेंट किया जाता है, ये तो आप सभी जानते ही हैं। तो इसको जो प्रस्तुत किया जाता है ये वित्त मंत्रालय यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर, वित्तीय मंत्री द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए तीसरे क्वेश्चन पर चलते हैं, आपका क्वेश्चन नंबर दो था। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, नंदवंश के अंतिम शासक कौन था? नंदवंश का अंतिम शासक कौन था? यह क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है, तो जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। दोस्तों नंदवंश का अंतिम शासक था धनानंद, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि आप सबने भी यही आंसर लगाया होगा। यह आपका क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पर चलते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर है, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में ऑलरेडी कई बार आ चुका है, तो जल्दी से आंसर बता दीजिए, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? बिल्कुल, और देखिए वीडियो पसंद आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक फटाफट से सभी स्टूडेंट कर दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा एसिटिक अम्ल, यानी कि acetic acid is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव भी देख लेते हैं। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन है आपका, विश्व खाद्य संगठन यानी कि वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन WFO का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों, क्या रहने वाला है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रोम, यानी कि कहाँ पर? इटली में। रोम इटली इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, डब्ल्यू एफ ओ की स्थापना कब हुई थी, यह भी आप याद रख सकते हैं। 19 दिसंबर 1961 में दोस्तों डब्ल्यू एफ ओ की स्थापना हुई थी। तो यह पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है। और देखिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है मेरे प्यारे दोस्तों, फटाफट इस वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक Unacademy पर मुझे फॉलो नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके अभी Unacademy पर फॉलो कर लीजिए, क्योंकि 1 अप्रैल से लगातार क्लासेस होने जा रही है Unacademy पर, फ्री क्लासेस 1 घंटे की, तो वो सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। ठीक है, STUDY10 कोड यूज करके आप Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much, take care everyone, अपना ख्याल रखिए।